बद्यपरदेश की धार की बात करते हैं जहां आचार सहिंता लगने से पूर्व कॉंग्रेस विधायक बालकुमुंद सिंग गोतम ने प्रेस कॉंफरेंस की और बड़ा बयान दिया और निकागी सरकार का खाली खजाना होने के बावजूत मुखेबंतरी कमलाद के निद्वत में जैकिसान रिन फाफी योजना के तहट 55 लाग किसानों का 50,000 करोड रुपे कर्ज माफ कर दिया गया है और अब रिन खातों में भुगतान करना भी शुरू कर दिया गया है सरकार अपने वचन पत्र के मुताबिक काम कर रही है और एक एक करके सारे बादे पूरे किये जाएंगे इसके उप्रांग भी देखा है आपने कमलनाजी के सरकार में खर्चों के पूरी पाबंदे लगा रखी है और भी नमी होने के बावजूद भी बड़ी बात है कि जादा खाली होने के बावजूद भी कमलनाजी अपने शिसकार आदे माफ कर रही है और सेलरी भी सब दे ही रही है तोड़ा बचूपरी तो उसको भी दाई रहे हैं इसी तोर पर ये सब किये क्योंकि पंदरा साथ ने डीड़ी हुई है तो चार चे में लगेंगे सुझवार नहीं है जो उनके भस्त अधिकारी और कमचरी यहां जबियोड है वो कच्र जरूर्ट्सार कम हुआ है। इसी बात को लेकर बार वार वार OFF 33 की बात आती है कि लेंमेन बार है किसी ने प्रेशर दर्वा दिया है प्रेश्र हो सानता ले कम छली बाते पते हैं क्ल यारा कारी को एक छो ख्रावनों से चाली हो सबिसक्या तो